मेथी मटर मलाई वैसे तो बहुत ही इजी रेसिपी है। मतलब मेरे हिसाब से अगर आपने मेथी के साथ मटर मलाई नहीं बनाई तो आपने ठंड में कुछ ना कुछ मिस कर दिया। हेलो दोस्तों, मैं हूँ भरत और आपका स्वागत है भरत किचन हिंदी में। तो फिर देर किस बात की, चलो फिर शुरू करते हैं। मेथी मटर मलाई बनाने के लिए आपको सिंपल चीज़ें चाहिए, एक प्याज, टमाटर, दो मिर्चें, अदरक लहसुन का पेस्ट। प्याज को आप बस ध्यान देना कि आप एकदम फाइनली चॉप कर देना, ज़्यादा फील ना हो प्याज में। मिर्चों को बस मैंने हाफ में डिवाइड कर दिया है, अगर आपको छोटी-छोटी कटी हुई पसंद है तो आप छोटी-छोटी कर देना। टमाटर को मिक्सी में घुमाने की बजाय मैंने जानबूझ के ऐसे कद्दूकस से कस लिया है ताकि इसका छिलका भी अलग हो जाए और हमें मिक्सी निकालनी भी ना पड़े। और ये रही आपकी फ्रेश टमाटो प्यूरी, बढ़िया है ना दोस्तों। मैंने यहाँ पर कसूरी मेथी का इस्तेमाल किया है, आप चाहो तो आप नॉर्मल मेथी का इस्तेमाल भी कर सकते हो। धोकर बस मैंने थोड़ी देर इनको सुखा लिया था और फिर ऐसे चाकू से कट कर लिया है। ध्यान रहे ऐसे ही करना, अगर आप पहले ही कटवा लोगे और फिर धोगे मेथी की सारी जो क्वालिटीज़ है वो रह जाएगी। और फ्रेश मटर आ रहे हैं आजकल, तो फ्रेश मटर का ही इस्तेमाल करना। लगभग एक कप, एक कप भर के मैंने फ्रेश मटर लिया है। थोड़े से आपको खड़े मसाले चाहिए होंगे, जैसे कि छोटी इलायची, काली मिर्च, लौंग, तेज पत्ता, काफ़ी सारा जीरा और छोटी सी दालचीनी, ये सब आपको चाहिए। और बस यही थी प्रिपरेशन। फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। पैन में आप थोड़ा सा तेल डालना, लगभग दो करछी के आसपास, और जैसे ही तेल गर्म हो जाए सबसे पहले यहाँ पर आप डालना खड़े मसाले। ध्यान रहे जो मसाले हैं वो थोड़े भुनने चाहिए, तभी उनका स्वाद निकलेगा। फिर आप यहाँ पर प्याज डाल देना और प्याज को आपने बस गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है, अच्छे से पकाना है, थोड़ा कैरमलाइज होने चाहिए, तभी ये मेथी मटर मलाई में ये भी मीठापन देंगे। नहीं तो अगर आप खड़े खड़े रख दोगे तो प्याज इतना मीठापन दे नहीं पाएंगे। जैसे ही कलर आने लग जाए आप यहाँ पर आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालना, उसके साथ साथ दो चम्मच तक कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालना। और अब इस पॉइंट पर जब आप डालोगे ना तो आप देखना कलर ही अलग आएगा इस सब्ज़ी का। अब मसालों को जलने से बचाने के लिए मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है, जिससे कि प्याज भी जो है वो भी नरम हो जाएंगे। तो पानी के साथ आप थोड़ी देर भून लेना। और फिर आपने यहाँ पर टमाटर डालना है जो हमने घिस के रखा था। मटर डाल देना इस टाइम पर, क्योंकि फ्रेश मटर है तो इनको पकाना पड़ेगा अच्छे से। साथ में नमक, हरी मिर्चें, इसके साथ साथ मैंने यहाँ पर एक चम्मच तक धनिया पाउडर डाला है। मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया है टाटा संपन्न का धनिया पाउडर। और टाटा संपन्न का धनिया पाउडर आता है मध्य प्रदेश के कुंभराज क्षेत्र से, जहाँ का धनिया सबसे बढ़िया माना जाता है। एक चीज़ मैं अभी डालना भूल जाता, लेकिन <laughs> ये आप मत भूलना, वो है एक बड़ा चम्मच जो अदरक लहसुन का पेस्ट था वो, ये आप यहाँ पर डाल देना। और बस यहाँ पर आपको अच्छे से पकाना है जब तक टमाटरों से तेल अलग होना शुरू नहीं हो जाता और मटर जो है गल नहीं जाते। तो मैं तो ये किया है कि इसको दो मिनट तक ढक कर मीडियम फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ दिया है।
दो मिनट में ही मटर थोड़े गलने लग जाएँगे और टमाटर जो है उनसे तेल भी थोड़ा अलग हो जाएगा। फिर आप यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाल देना क्योंकि हमें मटरों को अच्छे से गलाना है ना। और पानी डालने के बाद मैंने यहाँ पर फिर से ढक्कन लगाकर इसको तीन से चार मिनट तक पकने दिया है आराम से, ताकि मटर एकदम नरम हो जाए। दोस्तों, ये रेसिपी तभी सक्सेसफुल होगी जब मटर फ्रेश होंगे, जो मीठे वाले होते हैं आजकल। अगर फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल करोगे तो आपको मज़ा ही नहीं आएगा इस रेसिपी का, सीरियसली। बस जब टमाटरों से तेल अलग हो जाए, अच्छे से पक जाए, फिर आप यहाँ पर मेथी डाल देना। और मेथी को ज़्यादा देर आपको पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। आप यहाँ पर मेथी को दो से तीन मिनट खुले में ही अच्छे से पकाना पहले। दो से तीन मिनट यहाँ पर भून लेना मेथी को। पानी वानी कुछ मत डालना, ऐसे ही मेथी को पका लेना। ये पत्ते बहुत जल्दी नरम हो जाते हैं। बस फिर एंड में मैंने यहाँ पर एक चम्मच तक गरम मसाला डाला है। कसूरी मेथी, अरे नहीं नहीं, कसूरी मेथी तो ऑलरेडी डली है ना, मेथी मटर मलाई है। उसके साथ साथ मैंने एंड में मेथी की कड़वाहट को कम करने के लिए मलाई डाली है। मैंने घर की मलाई डाली है, आप चाहो तो फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हो, वो आपके ऊपर है, लेकिन भर कर मलाई डालना, क्योंकि डिपेंड करता है कि अगर आपकी मेथी थोड़ी कड़वाहट में है तो मलाई ज़्यादा डलेगी, अगर कम कड़वाहट में है तो मलाई कम डलेगी। That's it. बस यहाँ पर आपने ढक्कन लगाना है और दो मिनट तक एकदम लो फ्लेम पे इसको आराम से पकने देना। एंड that's it दोस्तों, मेथी मटर मलाई बन के पूरी तैयार है। एंड की मैंने एक चीज़ डाली है, वो है थोड़ी सी जावित्री और थोड़ा सा जायफल मैंने ऐसे घिस के डाला है। और फ्रेश धनिया कौन भूल सकता है, ये भी आप डाल देना। दोस्तों आप इसको बना कर देखना, सीरियसली बहुत ही टेस्टी रेसिपी है।